हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे PCK vs UCC के बीच जो मैच होने वाला है। इस मैच की video video as always important रहेगी, इसलिए आपको स्किप नहीं करना। और इस वीडियो में आपको स्मॉल लीग की टीम दी जाएगी, तीन Grand League की टीम दी जाएगी और बाय की इंपॉर्टेंट पिक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा आपको। सबसे ऊपर ब्लू कलर का होगा, जैसे उस लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then उसको ज्वाइन कर लेना, Grand League में रैंक वन की फोटो लगी होगी। तो ध्यान रखना है कि टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया आपको उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो करते हैं अब वीडियो को स्टार्ट। देखो, इन्वेस्टमेंट करने से पहले दो तीन चीज़ें पता होनी जरूरी है कि कौन सी टीम स्ट्रांग है, कौन सी वीक है और टूर्नामेंट मतलब इस मैच में इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है। देखो, इस मैच में इन्वेस्टमेंट आप मीडियम रख सकते हो। और वहीं बात की जाए तो यहाँ पे टीम डेफिनेटली यहाँ पे PCK की थोड़ी स्ट्रांग रहेगी, बट यहाँ पे UCC की टीम में दो ऐसे प्लेयर्स हैं वो भी गेम चेंज कर सकते हैं। बट अब तक फिलहाल जो टूर्नामेंट रहा है उसके बेसिस पर कहा जाए तो PCK की टीम स्ट्रांग है और इसके जीतने के चांसेस हाई हैं। तो मान के चलो 80% चांस इनके और 20% इनके। तो आपको ट्राई करना है कि PCK के मेन प्लेयर को जरूर पिक करना अपनी टीम में। अब देखो फटाफट से एनालाइज पे आते हैं। देखो ये लास्ट जितने मैच खेले, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात मैच खेले PCK की टीम। एक मैच अबेंडेंड हो गया था जो मतलब रद्द हो गया था। उसके अलावा देखा जाए तो अभी तक ये सात मैच खेले और उसके अलावा देखा जाए तो यहाँ पे कितने मैच विन करें, एक दो तीन चार पाँच छः, तो सात में से छः मैच विन करें और एक हारी है। तो इससे बोलते हैं कि टीम काफ़ी स्ट्रांग है, उनकी लाइनअप काफ़ी स्ट्रांग है। अब और एनालाइज करें तो यहाँ पे देखते हैं इनके जो लास्ट सात मैच की परफॉर्मेंस रही है वो ये रही है, इकसठ रन एक विकेट, बहत्तर रन नौ विकेट, चौरासी रन कोई विकेट नहीं खोया। तो ये लास्ट सात मैच की परफॉर्मेंस इनकी रही है, जिसमें देख सकते हो दो बार कितना अच्छा स्कोर किया उन्होंने, एक बार तो डेढ़ सौ से ऊपर दस ओवर के मैच में बहुत बड़ी बात हो जाती है। वही बात की जाए तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट एनालाइज है यहाँ पे विकेट लॉस्ट और विकेट टेकन। अब देखो विकेट लॉस्ट और विकेट टेकन का सबसे बढ़िया फायदा क्या मिलने वाला है। देखो विकेट लॉस्ट का मतलब यह है कि इन्होंने अभी तक जितने सात मैच खेले हैं टीम ने कितने विकेट खोए हैं, तो यहाँ पे टोटल इन्होंने अभी तक अपने कितने दस तेरह सोलह उन्नीस बाईस, बाईस विकेट सात मैच में। तो पर मैच में ये सिर्फ तीन विकेट की एवरेज, मतलब ऑलमोस्ट ये हर मैच में तीन ही विकेट खोते हैं। सिर्फ इसी मैच में इनके ज़्यादा विकेट गिरे, अदरवाइज देखोगे तो किसी मैच में इनके तीन विकेट से ऊपर नहीं गिरे हैं। तो इसे बोलते हैं कि बैटिंग भी स्ट्रांग है। और बात की जाए बॉलिंग की तो बॉलिंग में देख पा रहे हो सामने वाली टीम के कितने विकेट लिए, तिरालीस। तो एकदम देखो डबल की बात है, अपने विकेट बाईस खोए हैं और सामने वाली टीम के तिरालीस लिए, तो बिल्कुल डबल। तो इसे बोलते हैं कि बॉलिंग भी काफ़ी स्ट्रांग है, बैटिंग भी स्ट्रांग है, तो काफ़ी स्ट्रांग टीम है। तो इनके प्लेट आप मान के चलो ये टीम के जीतने के चांसेस हाई रहने वाले हैं।
बाकी जो बैटिंग ऑर्डर प्रोबेबल रह सकता है तो लास्ट दो मैचेस में टीम ने पी सदा शिवन को ओपन करने भेजा है, तो मुझे लगता है ये अभी तक जिसने ओपन करने भले ही इसको भेजा बट फ्लॉप रहा है, बट टीम अगर दोबारा चाहे तो भेज सकती है। बाकी जो मेन ओपनर रहा था अभी तक टूर्नामेंट में वो रहा था हिलाल अहमद और अशोकन, तो हिलाल अहमद के आने के चांसेस बन सकते हैं और टीम चाहे तो उसको ऊपर भेज सकती है। तो यहाँ पे इसके मान के चलो कि यहाँ पे चांसेस हैं हिलाल अहमद को टीम ऊपर प्रमोट कर सकती है और विकेट कीपिंग भी यही करेगा हिलाल अहमद, कैप्टन अशोकन है। और परफॉर्मेंस देखोगे तो जीरो चार not out, एक not out, zero not out, तो कुछ खास परफॉर्मेंस अभी तक सदा सीवन की रही नहीं, तो फिलहाल बैटिंग से कुछ बिल्कुल फ्लॉप रहा है। वहीं बात की जाए तो यहाँ पे ए अशोकन के बारे में जो कैप्टन है उसने क्या परफॉर्मेंस करी है, चौबीस रन मारे not out और एक ओवर डाला, विकेट कोई नहीं मिली। तीन रन मारे उससे पहले वाले मैच में, उससे पहले वाले मैच में पचपन not out मारे, इससे पहले वाले मैच में तेरह मारे, तैंतीस मारे, तेरह मारे, उन्नीस रन मारे और इस मैच में दो ओवर डाले जिसमें एक विकेट भी मिला। तो पार्ट टाइम बॉलर और रेगुलर नहीं है, इसलिए से बॉलर मान के मत चलना, पर बैट्समैन बहुत अच्छा और काफ़ी कंसिस्टेंट और कैप्टन भी तो इंपॉर्टेंट रहेगा टीम में लेने के लिए, और वाइस कैप्टनसी चाहो तो दे सकते हो स्मॉल लीग हो या Grand League दोनों में। बाकी एस विक्रम सेकरा के बारे में बात करें तो इनकी टीम का सबसे बेस्ट ऑलराउंडर है, तैंतीस not out last match में हमारे दो ओवर में डाले, दो विकेट ले गया। उससे पहले वाले दो तीन मैच तो इतने अच्छे गए नहीं, पाँच ओवर डाल, पंद्रह रन मारे, दो ओवर डाले, जीरो विकेट। यहाँ पर एक ओवर जीरो विकेट, पंद्रह रन, दो ओवर जीरो विकेट, यहाँ पे सत्तर सेवेंटी सेवन रन मारे, एक ओवर डाला, एक विकेट, यहाँ पे एट्टी टू रन मारे। तो देख पा रहे दो बार इतनी अच्छी नहीं खेल चुका, सेवेंटी सेवन, एट्टी टू। और यहाँ पे तीन ओवर डाले, दो ओवर एक विकेट। तो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट पिक रह सकता है अगर इसकी बैटिंग पहले आ जाए। और दूसरी बात करें दो ओवर डाले तो मेरे ख्याल से इससे बढ़िया पिक आपके लिए कैप्टनसी के लिए कोई होने वाली नहीं है। तो एस विक्रम सेकरा के मैं इंपॉर्टेंट है। और सबसे खास बात यह है, ये इस साल नहीं लास्ट ईयर भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस इसने खेल करी थी। बाकी हिलाल अहमद के बारे में बता चुका हूँ कि ओपन भी आ सकता है और नीचे भी कर सकता है बैटिंग। बाकी विकेट कीपर है, कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट मिलने के चांसेस आए। अगर ये ओपन आएगा तो मेरे अकॉर्डिंग देखा जाए तो इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाता है और उस केस में आप इसको स्मॉल लीग में ले सकते हो। बाकी यहाँ पे देखा जाए चार, पच्चीस not out, तेईस, ये कुछ इनिंग्स इसकी रही है। बाकी यहाँ पे के मेंडन ऑलमोस्ट सब मैच में not out रहा, बट यहाँ पे देख पा रहे हो कि फिलहाल यहाँ पे कुछ बड़ी इनिंग खेली इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं। ग्लैडसन का एक मैच में मौका मिला तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये भी नहीं है। बाकी आते हैं इनके जो बॉलर्स है मेन, इनकी बैटिंग में जो कोर है, जो तीन मेन इंपॉर्टेंट बैट्समैन है वो है अशोकन, विक्रम सेकरा और यहाँ पे हिलाल अहमद। बाकी बात करें बॉलिंग में तो यहाँ पे एस पटेल के बारे में लास्ट मैच में करें दो ओवर, उसमें एक विकेट मिला, उससे पहले एक ओवर एक विकेट, दो ओवर दो विकेट। तो आप एक चीज़ नोट कर पा रहे हो, ऐसा कोई मैच नहीं गया एस पटेल का जिसमें इसने विकेट ना निकाली, तो इसलिए इसको इसको स्किप करना बनता नहीं है और एटलीस्ट एक या दो विकेट की एक्सपेक्टेशंस पटेल से हमेशा रहती है। तो इंपॉर्टेंट है, वाइस कैप्टनसी देना चाहो तो दे सकते हो, स्मॉल लीग हो या Grand League दोनों में। बाकी के मेहता के बारे में बात करें तो लास्ट मैच में एक ओवर डाला, जीरो विकेट, दो ओवर दो विकेट, दो ओवर जीरो विकेट, दो ओवर जीरो विकेट, दो ओवर एक विकेट, दो ओवर दो विकेट। तो थोड़ा विकेट लेने में यहाँ पे कंसिस्टेंट रहा है दो तीन मैचेस में, तो इसलिए इसको इतना इंपॉर्टेंट बोलूँगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे विकेट निकाले, स्टार्टिंग में विकेट निकाले, बाकी दो मैच विकेट निकाले, फिर विकेट निकाला, फिर विकेट नहीं निकाले। तो इस वजह से स्मॉल लीग में तो ट्राई मत करना, बट Grand League में जरूर ट्राई करना, क्योंकि Grand League में आपको थोड़ा डिफरेंट सोचना ही पड़ेगा। बाकी सेलवान के बारे में बात करें, कंटिन्यूसली हर मैच में दो दो ओवर अपने डाल रहा है, बट सबसे सरप्राइजिंग वाली बात है विकेट नहीं मिल रही इसको, सिर्फ एक विकेट यहाँ मिली, जीरो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट। तो ऑलमोस्ट दस ओवर डाल चुका है, सिर्फ दो ही विकेट मिले। तो यहाँ पे विकेट टेकिंग कैपेबिलिटी इतनी बढ़िया नहीं, इसलिए स्मॉल लीग में इतना प्रेफरेबल नहीं है, बट Grand League में इंपॉर्टेंट रह सकता है, क्योंकि अपने कोटे के दो ओवर पूरे डाल रहा है। बाकी मधुरंगा के बारे में बात करें, दो ओवर डाले, इसमें दो विकेट, एक ओवर जीरो विकेट, दो ओवर एक विकेट, दो ओवर एक विकेट, दो ओवर जीरो विकेट, दो ओवर जीरो विकेट। तो इसको हर मैच में दो ओवर ऑलमोस्ट मिल रहे हैं, सिर्फ इस मैच को छोड़ के, इसलिए इंपॉर्टेंट बनेगा और रेगुलरली हर मैच में खेल भी रहा है। बाकी यहाँ पे बात करें ए सित्तर के बारे में, तो यहाँ पे देख पा रहे हो कि सित्तर भी विकेट टेकर है, बट लास्ट कुछ मैचेस देख पा रहे हो, एक दो तीन मैच नोट कर पा रहे हो यहाँ पे, एक ये वाला मैच, एक ये वाला मैच, एक ये वाला मैच, यहाँ पे सिर्फ इसको एक एक ओवर ही मिला है। अगर इसको दो ओवर पूरे मिल जाए तो डेफिनेटली मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे इस मैच में तीन विकेट निकाले, इस मैच में दो विकेट एक ओवर में निकाले, इसमें एक विकेट निकाला, तो इंपॉर्टेंट बॉलर है। और इनके बाद इतने बॉलिंग ऑप्शन आते हैं, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच और छठा बॉलर आता है यहाँ पे विक्रम सेकरा, और कभी कभार यहाँ पे अशोकन भी डाल लेता है। तो उस केस में होता क्या है, कभी कभार किसी न किसी बॉलर को कम ओवर मिलते हैं, बट यहाँ पे एक्सपेक्टेशन है कि पटेल अपने पूरा ओवर डालते हुए नजर आ सकता है, मधुरंगा डालते हुए नजर आ सकता है, सित्तर को अपने ओवर थोड़ा सेक्रीफाइस करने पड़ सकते हैं, और मेहता को यहाँ पे सेलवान बाकी अपने ओवर डालते हुए नजर आएगा। बाकी ये कुछ प्लेयर्स हैं जो बाहर बैठे। बाकी आपको बैटिंग सेक्शन में अगर एस रामाकृष्णन दिख जाए, जिसने अब तक सिर्फ दो ही मैच खेले हैं, बट बहुत ही बढ़िया बैट्समैन है और पार्ट टाइम बॉलिंग भी करता है, बट अभी तक टूर्नामेंट में कुछ इसने बॉलिंग करी नहीं और सिर्फ दो ही मैच खेला है, तो इसको जरूर लेना है स्मॉल लीग हो या Grand League, अगर ये प्लेइंग इलेवन में आपको दिख जाए। बाकी तीन प्लेयरों की परफॉर्मेंस ये कुछ खास रही नहीं है। बाकी जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उनके आगे मैंने राइट और का सिग्नेचर बना रखा है। बाकी यूसीसी की टीम में बोल सकता हूँ कि देखो बिल्कुल अभी तक फ्लॉप रही है, जिसमें देखो लास्ट मैच जो टाइड रहा है उस वाले मैच में इन्होंने विन किया है वो गोल्डन बॉल के थ्रू। बाकी अभी तक इसके अलावा हटा के देखोगे तो बिल्कुल टूर्नामेंट में एक भी मैच विन नहीं करा है। तो यहाँ पे देखोगे तो टीम इतना अच्छा कर नहीं पा रही और मैच हार ही रही है कंटिन्यूसली। यहाँ पे लास्ट कुछ मैचेस की परफॉर्मेंस देखोगे तो यहाँ पे इक्यासी पे चार, पे इक्यानवे पाँच, सड़सठ पाँच, चौरासी पाँच, तो अभी तक एक बार भी इनका नोट कर पा रहे हो तो एक बार भी नब्बे से ऊपर एक बार गया, सिर्फ उसके ऊपर तो सौ से ऊपर एक बार भी नहीं गया। तो उससे कहीं ना कहीं पता चलता है कि इनकी बैटिंग में उतनी डेप्थ नहीं है और उतना हिटर वगैरह नहीं है जो सौ से ऊपर स्कोर कर सके दस ओवर के मैच में। और विकेट्स टेकन के बारे में बात करें तो इन्होंने छब्बीस विकेट सामने वाली टीम के लिए हैं, खुद के सैंतीस खोए हैं। तो इससे बोलता है कि विकेट ज़्यादा खोए हैं अपने और सामने वाली टीम के विकेट कम लिए, तो इससे बोलता है बॉलिंग में इतनी स्ट्रेंथ नज़र नहीं आ रही। और विकेट टेकन लॉस्ट में बात करें तो यहाँ पे विकेट अपने खो रहे हैं, बट उतने भी ज़्यादा नहीं खो रहे हैं क्योंकि सात आठ मैच खेल चुके हैं। तो उस बेसिस पर देखा जाए विकेट फिलहाल इतने नहीं खोए हैं।
बट विकेट्स इतने लिए भी नहीं है। बाकी बैटिंग इलेवन रह सकती है ये प्लेइंग इलेवन। बगौली जो कैप्टन है जो ओपन करने आ सकता है, यहाँ पे एक रन दो ओवर जीरो विकेट, जीरो रन दो ओवर एक विकेट। यहाँ पे हर चीज़ नोट करो कि बगोली के बारे में हर मैच में दो ओवर करा है, कैप्टन भी है और ओपन भी आ रहा है, बट बैटिंग से एक मैच में ही सिर्फ अच्छी बैटिंग करे जिसमें बीस रन मारे, उसके अलावा बैटिंग से ऑलमोस्ट सब मैच में फ्लॉप रहा है। तो बैटिंग से बिल्कुल एक्सपेक्टेशन मत रखना बगौली से, बट आप एक चीज़ ध्यान रखते हो, इसको अपनी टीम में आप ले सकते हो क्योंकि अपने दो ओवर जरूर कंप्लीट कर रहा है और ओपन भी आ रहा है। बाकी सिंह के बारे में बात कर रहे हैं जो विकेट कीपर है, बट यहाँ पे ध्यान रखना है कभी विकेट कीपिंग करता है कभी ये नहीं करता, कभी उस केस में यहाँ पे फिर पंगारकर विकेट विकेट कीपिंग करता है, उस केस में फिर ये बॉलिंग भी डालता है पार्ट टाइम। तो लास्ट कुछ मैच से विकेट कीपिंग कर रहा है तो बॉलिंग डाल रहा है तेरह सात चार, यहाँ पे चौबीस रन मारे, एक ओवर डाला कोई विकेट नहीं, यहाँ पे जीरो रन मारे एक ओवर डाला जीरो विकेट, यहाँ पे तीन रन मारे एक ओवर जीरो विकेट, या सात रन मारे दो ओवर जीरो विकेट। तो ऑलमोस्ट हर मैच में ओवर डाल, मतलब स्टार्टिंग के मैचेस में डाल रहा था, बट अब कुछ डाल नहीं रहा तो इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, बट विकेट कीपिंग कर रहा है और ओपन कर रहा है इसलिए अपनी टीम में ले सकते हो, सेफ ऑप्शन बन जाएगा। बाकी कुछ खास परफॉर्मेंस अभी तक बल्ले से करी नहीं, सिर्फ एक मैच में चौबीस रन की ही अच्छी इनिंग खेली है, बाकी फिलहाल तो अभी तक ठंडा ही रहा है। बाकी यहाँ पे बात करें आयुष शर्मा और पी बाघेल, इनकी टीम की जान बोल सकता हूँ, ये दो प्लेयर इंपॉर्टेंट है। अब देखो आयुष शर्मा ने <clears throat> चार रन दो ओवर एक विकेट, अड़तालीस रन दो ओवर एक विकेट, बाईस रन दो ओवर एक विकेट, बाईस रन दो ओवर जीरो विकेट, सैंतीस रन एक ओवर एक विकेट, बीस रन पच्चीस रन एक ओवर एक विकेट। सिर्फ एक ही मैच रहा जहाँ इसको बॉलिंग नहीं मिली, अदरवाइज इसने हर मैच में बॉलिंग करी और अब तो ये हर मैच में दो दो ओवर डाल रहा है। और सबसे खास बात यह है बैटिंग में बहुत कंसिस्टेंट है, यहाँ पे सिर्फ इस मैच में चार पे आउट हो गया, अदरवाइज अड़तालीस बाईस बाईस सैंतीस बीस पच्चीस, तो बैटिंग से तो बहुत अच्छी बैटिंग करी फिलहाल इसने पूरे टूर्नामेंट में, तो इसलिए अपनी टीम में लेना बनता ही, वन वाइस कैप्टनसी पे अच्छी पिक रहेगा। बाकी अपने दो ओवर भी डाल रहा है। बाकी पीयूष बाघेल ने भी बहुत बड़ी परफॉर्मेंस की लास्ट मैच में, हाफ सेंचुरी मारी, दो ओवर दो विकेट, तेईस रन दो ओवर जीरो विकेट, तेरह रन दो ओवर जीरो विकेट, बीस रन दो ओवर एक विकेट। यहाँ पे इसको लास्ट मैच में विकेट मिली है, बाकी दो मैचेस में इसको विकेट नहीं मिली, पर अपने दो ओवर जरूर डाले। और बैटिंग से देखोगे तो कुछ बेकार परफॉर्मेंस नहीं रही है, तेईस तेरह मारे, बीस रन यहाँ मारे हैं। तो वाइस कैप्टनसी के लिए यहाँ पे आयुष शर्मा और बाघेल को ले सकते हो, बट यहाँ पे फिलहाल देखोगे तो कंपेयर करोगे तो आयुष शर्मा ने थोड़ी अच्छी परफॉर्मेंस करी है और कंसिस्टेंट भी रहा, इसलिए वाइस कैप्टनसी के लिए एक अच्छी पिक बन सकता है। बाकी एम नवाब है जिसको देखोगे तो चार ओवर चार रन मारे, दो ओवर एक विकेट, दो ओवर जीरो विकेट, अट्ठारह रन मारे, दो ओवर एक विकेट, दो ओवर एक विकेट। यहाँ पे सबसे खास बात यह कि इसने ऐसा कोई मैच नहीं रहा जिसमें दो ओवर ना डाले, तो अपने कोटे के पूरे दो ओवर करे हैं। अब किसी मैच में विकेट मिली है, किसी में नहीं मिली, किसी में मिली है, फिर किसी में मिली है, मिली है, मिली है, मिली है। तो यहाँ पे ध्यान रखोगे ऑलमोस्ट सब मैच में विकेट निकाले और बैटिंग से दस पंद्रह रन भी एक्सपेक्ट कर सकते हो अगर बैटिंग आती है। तो नवाब भी इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी नीलेश पंडित है, इसको Grand League में ट्राई कर सकते हो क्योंकि देखो इसने बॉलिंग में भले, भले ही इतने ओवर डाले हो, बट यहाँ पे विकेट इसको सिर्फ तीन ही मैच में मिली है, तो Grand League में ट्राई कर सकते हो, ऑलराउंडर सेक्शन में मिल जाएगा, बट स्मॉल लीग के लिए सेफ ऑप्शन नहीं है। बाकी सी शर्मा कुछ खास नहीं है, जोशी सिर्फ बैटिंग बैटिंग करे तो इसलिए मजबूरी वाले प्लेयर है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। पंगारकर विकेट कीपिंग करेगा या फिर ए शर्मा ए सिंह विकेट कीपिंग करेगा। बाकी अवती है, देशमुख ने दो मैच में ओवर डाले, इसमें एक एक विकेट मिला है। बाकी मगारे है, ये खन्ना की परफॉर्मेंस है यहाँ पे एम सिंह की। तो यहाँ पे अपने हर प्लेयर के बारे में और मैंने राइट बना रखा है जो प्लेयर इंपॉर्टेंट बनता है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से।
तो मैंने ये टीम क्रिएट करी है। फिलहाल आपको रीजन आता है हर प्लेयर को लेने का। सबसे बढ़िया प्लेयर बात करें तो यहाँ पे ए सिंह को इसलिए लिया कि ओपन करने आ रहा है, भले ही फॉर्म में इतने अच्छे नहीं है बट ओपन करने आ रहा है, बॉलिंग भी अगर विकेट कीपिंग करेगा तो बॉलिंग नहीं करेगा, अगर बॉलिंग नहीं विकेट कीपिंग कर, नहीं करेगा तो बॉलिंग करेगा। तो यहाँ पे ध्यान रख के चलना इस चीज़ को। बाकी हिलाल अहमद अगर ओपन कर जाए तो बढ़िया ऑप्शन बन जाएगा, वो इससे बेटर रहेगा ए सिंह से। बट अभी कुछ मैच से टीम सदा सीवन को ओपन भेजे, इसलिए मेरे को स्मॉल लीग में, इसलिए मैं यहाँ पे इसके साथ जा रहा हूँ। Grand League में आप जरूर यहाँ पे हिलाल अहमद क्या जा सकते हो, और थोड़ा डिफरेंट सोचना हो तो यहाँ पे ये इसको भी पिक कर सकते हो आप हिलाल अहमद को। बाकी इनके अलावा और कोई विकेट कीपिंग सेक्शन में अच्छा ऑप्शन नहीं है दोनों के अलावा। बाकी जोशी अशोकन, जोशी को मजबूरी में लिया, कोई बड़ा रीज़न नहीं है क्योंकि बैटिंग सेक्शन में इतने अच्छे प्लेयर अवेलेबल है। सदा सीवन को लेने का सिर्फ एक ही ऑप्शन है क्योंकि टीम ओपन करवा रही है। बाकी उदुगुला वगैरह जो भी प्लेयर्स है इतने इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे और खेलते कभी नहीं खेलते। बाकी अगर रामाकृष्णन खेलता है डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में लेना ही लेना है, चाहे जो भी हो जाए, तो ध्यान रखना रामाकृष्णन इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी और कोई बैटिंग सेक्शन में इतना इंपॉर्टेंट नहीं था फिलहाल मजबूरी के केसेस में मैं यहाँ पे तीन प्लेयर के साथ जा रहा हूँ, ये तीन। बाकी यहाँ पे अशोकन तो इंपॉर्टेंट है ही। बाकी बगोली के साथ जा रहा हूँ, विक्रम सेकरा के साथ जा रहा हूँ, यहाँ पे मैं जा रहा हूँ ए शर्मा के साथ जा रहा हूँ, यहाँ पे मैं जा रहा हूँ एस पटेल के साथ। अब Grand League के लिए जो अच्छा ऑप्शन रहने वाले वो रहेगा यहाँ पे केयूर मेहता, नीलेश पंडित, ये दोनों बंदों पे आप ध्यान रख सकते हो। बाकी वो बॉलिंग सेक्शन में है नवाब, मधुरंगा और यहाँ पे बाघेल। आप चाहो तो नवाब की जगह सित्तर को ले सकते हो या सेल्वन को ले सकते हो, बट सित्तर ने क्या किसी मैच में एक ओवर करता है, इसलिए आ, अगर एक ओवर में विकेट नहीं मिले तो वेस्ट हो जाएगा। और यहाँ पे नवाब अपने दो ओवर तो एटलीस्ट कर ही रहा है, बट ध्यान देने वाली बात है PCK की टीम विकेट कम खोती है, तो इसलिए आप PCK के बॉलर के लिए बॉलर ज़्यादा ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो सेलवान वगैरह को। यहाँ पे एक चेंज जरूर कर सकते हो, नवाब की जगह आप यहाँ पे सित्तर या फिर सेलवान को ले सकते हो, एक चेंज आप जरूर कर सकते हो अपनी टीम में और ये आपको डेफिनेटली। बट फिलहाल मैंने सेफ टीम बनाई है तो कैप्टनसी मैंने यहाँ पे विक्रम सेकरा को दी और वाइस कैप्टनसी मैंने दी यहाँ पे ए शर्मा को। अब देखो वाइस कैप्टनसी की और ऑप्शन अवेलेबल है जो इंपॉर्टेंट है वो है पीयूष बाघेल, ये इंपॉर्टेंट रहेगा वाइस कैप्टनसी के लिए। मैं और बोलूँ तो यहाँ पे है एस पटेल और अशोकन। बाकी बगौली देखो बॉलिंग से ही करता है, बैटिंग में कुछ खास नहीं है तो इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तीनों ही आपके लिए वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन रहेंगे। बाकी फिलहाल जो मैंने करे हैं ये रखे हैं विक्रम सेकरा और आयुष शर्मा। अब आते हैं Grand League की टीम वन के ऊपर। तो Grand League की टीम वन ये रहने वाली है। मैंने Grand League की टीम ये क्रिएट करी, यहाँ पे मैंने क्या चेंज करा, कुछ चेंज ज़्यादा नहीं करा। यहाँ पे मैंने सेम रखा है, यहाँ पे मैंने क्या चेंज करा, यहाँ पे मैंने कोई चेंज नहीं करा, यहाँ पे मैंने कुछ चेंज, यहाँ पे मैंने बस ए सत्तर को लिया नवाज की जगह और वाइस कैप्टनसी मैंने चेंज कर दी है। Grand League की टीम टू के बारे में बात करें तो Grand League की टीम टू मैंने विकेट कीपर चेंज कर दिया, यहाँ पे मैंने सी शर्मा को लिया है, यहाँ मैंने नीलेश पंडित को लिया है, किसकी जगह लिया है वो मैंने लिया है वहाँ पे, I think आप नोट कर पा रहे हो तो जो उनका बॉलर कैप्टन है बगौली, बहुत रिस्की टीम बनाई है। और यहाँ पे मैंने सेलवान को पिक करा है और यहाँ पे कैप्टनसी मैंने इसको दी, वाइस कैप्टनसी फिर से सेम रखी है। अब आते हैं Grand League की टीम थ्री के बारे में। तो Grand League की टीम थ्री ये रहेगी। ए सिंह को वापस लिया, यहाँ पे मैंने वापस और वापस इन्होंने इनको लिया, वापस मैंने यहाँ पे देखोगे तो केयूर मेहता को पटेल की जगह लिया है और यहाँ पे मैंने वाइस कैप्टनसी दी है अशोकन को। तो ये Grand League की टीम थ्री रहेंगी। बाकी अब आते हैं बाई की पिक्स के ऊपर। अब देखो बाई की जो पिक रह सकती है वो मीडियम रख सकते हो इन्वेस्टमेंट पे, क्योंकि देखो एस विक्रम सेकरा अगर दो ओवर कर जाए और दो विकेट निकाल जाए दो ओवर में और पंद्रह बीस रन भी मार दे तो हमें प्रॉफिट रहेगा। दो भी ना निकाले, एक विकेट निकाल जाए और एक कैच कर जाए और पच्चीस रन मार जाए तो हमें प्रॉफिट दे सकता है। तो पहली पिक रह सकता है यहाँ पे विक्रम सेकरा। अब दूसरा ऑप्शन रह सकता है यहाँ पे पीयूष बाघेल, या तो विक्रम सेकरा बहुत ज़्यादा पॉइंट देगा। बाकी पीयूष बाघेल के बारे में सबसे खास बात यह है कि ये दो दो ओवर अपने कंप्लीट करने वाले हैं और मान के चलो ये दोनों दो दो ओवर डालते, एक एक विकेट भी लेते हैं और पच्चीस पच्चीस रन भी मारते तो हमें प्रॉफिट होगा। अच्छा सा दिन रहा तो दो दो विकेट निकालेंगे तो बॉलिंग से ही प्रॉफिट होगा, बाकी बैटिंग से जितने मारेंगे वो भी प्रॉफिट होगा। तो मीडियम पिक में आप इन तीनों को रख सकते हो। आ, थोड़ा ज़्यादा है तीनों का, बट स्टिल ये तीनों ही मुझे ऑप्शन सही लगे थोड़ा बाय करने के लिए मीडियम में, तो आप इन तीनों को बाय कर सकते हो, तो ठीक है, आपके ऊपर ऑप्शन है। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब कर रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबा देना, घंटी दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूं। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो। कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछो मैं रिप्लाई करूंगा जब भी रीड करूंगा। और टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है, वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन ज्वाइन कर लेना। Grand League में रैंक वन की फोटो लगी होगी, तो ध्यान रखना है टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।